नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका चैनल पर। वेलकम बैक प्यारे स्टूडेंट। प्यारे विद्यार्थियों, आज ये पावर सिस्टम की क्लास है सेवन, ठीक है। कौन सी क्लास है आज ये? सेवन्थ। अगर इससे पहले कि आपने एक से लेकर छः तक या फिर उसके बीच में कोई सी भी one two three four five six class नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अपलोड है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहाँ पे लिंक दिया हो, वहाँ पे लिंक के द्वारा आप जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और ओवरऑल सिक्सटी सिक्स यानी कि छाछठवां question, which category does a Pelton wheel belong. Hindi में क्या हो जाएगा? पेल्टन व्हील किस वर्ग से संबंधित है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है, यानी कि चूज द करेक्ट ऑप्शन। तो ऑप्शन ए है आपका reaction axial flow, option B impulse axial flow, option C impulse tangential flow, option D none of the above. तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, option C impulse tangential flow is the correct answer. Question number 66 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन रहा आपके स्क्रीन पर, which principal type of turbines is used in hydroelectric power stations. Hydroelectric power station में किस सिद्धांत के टरबाइन का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है नॉन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन बी इम्पल्स टाइप, आवेग प्रकार। Option C both impulse type reaction type, दोनों आवेग प्रकार और प्रतिक्रिया प्रकार। ऑप्शन डी रिएक्शन टाइप, प्रतिक्रिया प्रकार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option C both impulse type and reaction type, दोनों आवेग प्रकार और प्रतिक्रिया प्रकार। तो option number C is the correct answer of the question number 67। प्यारे विद्यार्थियों, ये वीडियो इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज मतलब दोनों मीडियम के विद्यार्थियों के लिए यूजफुल है, इसलिए आप इंग्लिश मीडियम से हो या हिंदी मीडियम से, बिल्कुल भी परेशान ना होइए। पीडीएफ आपको दोनों भाषाओं में है और मैं समझा भी आपको दोनों लैंग्वेज में रहा हूँ, इसलिए आप बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आपका एक काम है स्टडी करना, पढ़ते रहना और नौकरी लेना। बस ज्ञान उतना ही लेना जितने में आपकी नौकरी लग जाए। दोनों तरीके के नॉलेज आपके खतरनाक होते हैं, एक जो अधूरा है और एक बहुत। तो अपने को मीडियम रखना है, और ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि मीडियम रखना है, जिसको डीपली जाना हो जा भी सकते हो, लेकिन सिर्फ एग्ज़ाम के जो पर्पज़ से जुड़े हुए हैं उनके लिए ये सफिशियंट है।
Steam engine is based on which of the following thermodynamics cycle. Steam engine निम्न में से किस थर्मोडायनामिक्स चक्र पर आधारित है? Option A Rankine cycle, option B Brayton cycle, option C Stirling cycle और ऑप्शन डी कार्नोट साइकिल। तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Rankine cycle is the correct answer. ठीक है, तो option A is the correct answer of question number 68। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Why regenerated use in gas turbine power plant. <coughs> Sorry, क्या हो गया इसका मतलब? गैस टरबाइन बिजली संयंत्र में पुनर्योजी का उपयोग क्यों किया जाता है? Option A to product extra heat, यानी कि अतिरिक्त गर्मी पैदा करने के लिए। Option B to produce high pressure in chamber, chamber में उच्च दाब उत्पादित करने के लिए। Option C to produce high temperature, उच्च तापमान का उत्पादन करने के लिए। Option D to recover heat from exhaust gas, ठीक है, निकास गैसों से गर्मी को ठीक करने के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D to recover heat from exhaust gases, यानी कि गर्मी निकास गैसों से गर्मी को ठीक करने के लिए। Option D is the correct answer of question number 69। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Usually diesel power station is used where demand of power is, मतलब आमतौर पर डीजल पावर स्टेशन का उपयोग किया जाता है जहां बिजली की मांग है। कहाँ? बहुत कम, सॉरी बहुत ऊंचा मतलब वेरी हाई, या थोड़ा ऊंचा मतलब कि हाई, फिर नॉन ऑफ दिस इनमें से कोई नहीं, लेस कम। तो कहाँ पर किया जाता है? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लेस, यानी कि कम जहाँ मांग हो वहाँ पर हम डीजल पावर स्टेशन का उपयोग करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि ये सबसे पहले तो मांग है, लेकिन इसका दूसरा आंसर क्या हो जाएगा? इसी को कम रहता है तभी क्यों करते हैं? क्योंकि डीजल बहुत महंगा है। ठीक है, next question, in hydroelectric power station Kaplan turbine used for. Hydroelectric power station में कापलन टरबाइन का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए मीडियम हीट मध्यम शीर, option B all of this ये सभी, ऑप्शन सी हाई हीट ऊंचा सिर, ऑप्शन डी लो हीट कम सिर। तो इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी लो हीट कम सिर। ठीक है, तो हाइड्रोलिक पावर स्टेशन है उसमें कापलन टरबाइन का उपयोग कहाँ पे किया जाता है? कम सिर यानी कि लो हीट पर, लो हीट, हीट यानी सिर होता है ना, सिर, उस पर इसका प्रयोग किया जाता है। तो option D is the correct answer of question number 71। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
प्यारे विद्यार्थियों, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड आप किसी भी सब्जेक्ट पर ऑब्जेक्टिव टाइप यानी कि जो क्लास चल रही सेम ऐसी ही क्लास आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आप जिस भी सब्जेक्ट की लिखेंगे आपको वो क्लास बहुत जल्द से जल्द प्रोवाइड करवा दी जाएगी ताकि आपके लिए एग्ज़ाम और आसानी से हो जाए। ठीक है, अभी जो कंपटीशन बढ़ रहा है वो आपके लिए हम कम करने का प्रयास कर रहे हैं, तो कंपटीशन को कम नहीं कर रहे हैं, हम आपकी पढ़ाई को इस तरीके से मजबूत बना रहे हैं तो आपको कंपटीशन ऑटोमेटिक लो लगे। चलिए देखते हैं question, which type of power station can be located at any place. किसी भी स्थान पर ये प्लेस है, ठीक है, वो आई नहीं है, टाइपिंग मिस्टेक है, P L A C place है। किसी भी स्थान पर किस प्रकार का पावर स्टेशन स्थित हो सकता है, किसी भी स्थान की बात है, ठीक है। तो डीजल पावर स्टेशन या पढ़ने से स्पष्ट ये नहीं हो सकता कहीं पे भी। Option B nuclear power station यानी कि परमाणु ऊर्जा station, option C hydroelectric power station परमाणु बिजली station, option D steam power station, ठीक है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का आपका कहीं पे भी हम कर सकते हैं, नहीं महंगाई के क्षेत्र में नहीं पूछा, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर है, सॉरी, मतलब कि ये महंगाई के बेस में रखकर अपने से नहीं पूछा, ये पूछा कहीं पर भी, तो कहीं पर हम डीजल का कर सकते हैं, आसानी से ले जा सकते हैं। अब ऐसा तो है नहीं वहाँ न्यूक्लियर लगा देंगे, पानी हर जगह नहीं ले जा सकते हैं, स्टीम नहीं कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन है। तो option is the correct answer of question number 72। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which type of generating system converts heat energy of coal into electrical energy, मतलब जो आपकी हीट एनर्जी है उसको कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, कौन? तो क्या डीजल पावर सिस्टम करता है या फिर न्यूक्लियर करता है या हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर सिस्टम करता है या स्टीम करता है? चार ऑप्शन आपके सामने हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। क्या करता है? Option D steam power station, जो आपकी भाप है, ठीक है, स्टीम मतलब भाप ही होता है ना, जो आपका भाप है स्टीम है, वही आपको हीट से इलेक्ट्रिकल में परिवर्तित करता है। प्यारे विद्यार्थियों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर वीडियो का कंटेंट पसंद आता है, वीडियो बहुत यूजफुल लगता है, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में आप बेल आइकन घंटे को भी दबा लें, तो जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे और आप वीडियो को सबसे पहले देखें। आज की क्लास का second last question, what is the efficiency of diesel power station.
डीजल पावर स्टेशन की दक्षता क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने, ऑप्शन है ऑप्शन ए 53 टू 56 या फिर 22 27 या फिर 85 टू 90 या फिर 35 टू 42 परसेंट। तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 85 टू 90 परसेंट, जो उच्चतम है, ठीक है। दक्षा, दक्षता यानी कि एफिशिएंसी हमेशा हाई रहती है हर अच्छी चीज़ों की। तो क्या हो जाएगी 85 टू 90। अब एग्जाम में या तो सेम एज इट इज़ आ सकता है या फिर आपको 85 दे दे, 86 दे दे, 87, 88, 89 या फिर 90, इसमें से कुछ भी दे दे तो आपको टिक करना है जो आपको ऑप्शन में दिया रहेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये टाइपिंग मिस्टेक है, 72 नहीं, ये 75 क्वेश्चन है, ठीक है, क्रमांक गलत डला, 75 क्वेश्चन है, इसको 5 बना लो। What is the capacity of India largest thermal power plant, मतलब कि भारत के सबसे बड़े थर्मल पावर प्लांट की क्षमता क्या है। अभी तक जो भारत है उसमें सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट, उसकी मैक्सिमम क्षमता कितनी है, ठीक है, आपसे कैपेसिटी पूछी तो ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन है 5560 मेगावाट, ठीक है, five thousand five hundred sixty, option B five thousand three hundred forty megawatt, option C four thousand seven hundred sixty megawatt, option D four hundred four thousand six six hundred twenty megawatt. इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option D four hundred four thousand six hundred twenty megawatt, ठीक है। तो option D is the correct answer of answer number 75। कितना है? छियालीस सौ बीस megawatt, four thousand six hundred twenty megawatt. प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास को यहीं पे छोड़ते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। अच्छे से पढ़ते रहिए, ध्यान रखिए अपना।